दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं ऑटोमेटिक एप्लीकेशन इंस्टॉल्ड प्रॉब्लम के ऊपर। क्या होता है कि गाइस ऑटोमेटिक से आपके फ़ोन में एप्लीकेशन डाउनलोड हो रहा है या फिर अपडेट हो रहा है, उसको आप कैसे बंद कर सकते हैं। फिलहाल आपको मैं दिखा दूं गाइस, अभी भी एक यहाँ पे देख सकते हो लाइव प्रूफ में अभी वीडियो भी बना रहा हूँ, तो यहाँ पे भी एक ऑटोमेटिक से एप्लीकेशन अपडेट में लग गया है। मतलब कोई भी प्रॉब्लम हो आज की इस वीडियो में हंड्रेड परसेंट सॉल्व करके बताएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। गाइस देखिए ये ज़्यादातर प्ले स्टोर से ही होता है, ठीक है, अगर आपका एंड्रॉयड फ़ोन है तो। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ किस तरीके से उसको आप सही कर सकते हैं। गाइस यहाँ पे मैं सिंपल सा प्ले स्टोर ओपन कर लेता हूँ, देन आप भी अपने मोबाइल फ़ोन का प्ले स्टोर ओपन कर लीजिएगा। उसके बाद गाइस आपको क्या करना है, ये जो प्रोफाइल देखने को मिलता है बेल आइकन के साइड में, इजीली आपको ये प्रोफाइल का आपका फोटो लगा होगा, ठीक है। मेरे पे तो फोटो नहीं लगा हुआ है, मैं सिंपल से यहाँ पे क्लिक करता हूँ, देन आप भी क्लिक कीजिएगा, देन मैनेज ऐप डिवाइस पे क्लिक कीजिए, ये जो फर्स्ट में देखने को मिलता है इस पर क्लिक कीजिए। और गाइज यहाँ से आप एक बार चेक कर लेना कि गाइज आपका एप्लीकेशन अभी भी तो अपडेट पे नहीं लगा हुआ है। देन यहाँ पे अपडेटिंग पे क्लिक करते हैं एंड गाइज यहाँ पे देखो फर्स्ट में एक एप्लीकेशन मतलब यहाँ पे अपडेट पे लगा हुआ है, तो मैं इसको अभी कट कर देता हूँ, ठीक है। ये भी रिट्रैक्ट हो गया था। अब देखो यार ये बहुत सारे एप्लीकेशन है जो कि अपडेट होने के लिए मांग रहे हैं। अब मैं अपडेट करना चाहूँ जिस भी एप्लीकेशन को उसको मैं चुन के कर सकता हूँ, बट क्या होता है कि गाइज जब भी ऑटोमेटिक से कभी कभार अपडेट होने लगता है तो गाइज इसको आप बंद कर सकते हो। तो यहाँ पे ध्यान से देखो क्या करना है। तो गाइज आपको अपना प्रोफाइल पे क्लिक करने के बाद आपको सेटिंग पे आ जाना है। ये जो नीचे में सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिलता है, आप यहाँ पे ध्यान से देखिए गाइज ये मेन पॉइंट पे आते हैं। अब अब जैसे सेटिंग पे क्लिक करोगे तो नेटवर्क परफॉर्मेंस पे क्लिक करना है, देख सकते हो नेटवर्क परफॉर्मेंस का ऑप्शन दिख जाएगा। और उसके बाद गाइस नेटवर्क परफॉर्मेंस पे क्लिक करने के बाद ऑटो अपडेट ऐप, ठीक है, ऑटो अपडेट मतलब ऑटोमेटिक से एप्लीकेशन जो अपडेट होने लगते हैं वो सारे होने लगते हैं आपके हिसाब से, ठीक है। जब भी मतलब यहाँ पे ओवर वाईफाई ओनली, मतलब मेरा जब भी वाईफाई से कनेक्ट होगा ना, वो सारे जो भी एप्लीकेशन अपडेट होने के लिए मांग रहे हैं वो ऑटोमेटिक से होने लगेंगे, वो करना भी नहीं पड़ेगा। इसी कारण से गाइस ज़्यादा एम बी भी खत्म हो जाता है, ज़्यादा डाटा भी खत्म हो जाता है। और आपका फ़ोन में कौन सा सेलेक्ट होगा मैं आपको बता देता हूँ। देखिए आपका फ़ोन में ओवर एनी नेटवर्क सेलेक्ट होगा, क्योंकि अगर आप नेट से यूज़ करते हो, अपना सिम से यूज़ करते हो ना, तो आपका ओवर एनी नेटवर्क सेलेक्ट होगा। फिलहाल मैं वाईफाई से करता हूँ इसीलिए वाईफाई सेलेक्ट था। तो आपको क्या करना है, डोंट ऑटो अपडेट डन कर देना है। नीचे वाले पे सबसे थ्री नंबर पे क्लिक करके आपको डन कर देना है। इससे आपसे मतलब ऑटोमेटिक से अपडेट नहीं होगा। अब जब भी किसी एप्लीकेशन को सर्च करोगे देन उसको बाद ही आप उसको अपडेट कर पाओगे। एंड आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। Thank you so much. कैसा लगा ये वीडियो कमेंट।